सुद्ध मैं सेल शीशर्मा, वेलकम्स तू आल फू यू हीर ऑन माई चैनल जानकरिहित, अज तो डिनल गल करांगे, अकाउंट इन सीधा पार्ट फिफ्ट, एन सी क्यूज फोर ठीरी बेस ओफ अकाउंटिंग, अज दा साथा जो विशा है, ओ मल्टीपल चॉइस क्वेशन पर चैप्टर है लेखांक अंदास सिधांतिक अदार, ठीरी बेस ओफ अकाउंटिंग, एक्जाम पॉइंट तो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेशन नहीं ते आनल सिखने है, इस चैप्टर टेक्निकल भी बहुत है स्टूडेंट्स लेट स्टूडेंट्स थोड़ा अगे वदिये ते आज दे क्वेशन नो जानिये येस, सब तो पहला क्वेशन आज दा, एक्जाम पॉइंट हो भी तो यसे क्वेशन काफी इंपॉर्टेंट हो सकते ने जो साड़ें सिर्फ इस चैप्टर नर्लेटियर ने, IFRS stands for, IFRS ती फुल फर्म किया जिसनों सी कह सकने Indian Foreign Reserve Standards A option, B option Indian Financial Reporting System, C option International Financial Reporting Standards, D option internal financial reserve system ये students, सो चिज़े रख की है, इस दा, राइड आंसर, राइड आंसर इस दा, राइड आंसर इस दा, राइड आंसर इस दा, C students, International Financial Reporting Standard, Students, IFRS, Rican से, International Accounting Standard Board, जिसनों IASB दे नाम नाल जान देने, इहें Accounting Standards ड्वेल्प करदा है, इंटरनेशनल अकाउंटिंग दे लई, सारे देशान वे ही, टाइम टू टाइम, नम यहां, गाइड लाइन जारी करते हैं, तांकि, इंटरनेशनल लेवल दे होते हैं, क्योंकि, बिजनस दी, ग्लोबलाजेशन हो चुकी है, जो, अकाउंटिंग प्रसेस ने, आलमुस्ट सेम रहन, तांकि, हर एक देशदा अपना इक स्टेंडर्स हों देने, इंटरनेशनल स्टेंडर्स दियां, इंस्रक्शन दियां से रख दे हुए, अटरनेशनल काउ बिजन स्टेंडर्स ठर्सेंडर्स आत्राणाल्स, घ्लैंट देनी दियां आत्राण ओर्सेंडर्स, इंस देनिद अव्लडर्स आंध आपल्स ऌуки, य।च कर देशजisen, Generally Accepted Accounting Provisions B option is Generally Accepted Accounting Policies and C option is Generally Accepted Accounting Profits D option is Generally Accepted Accounting Principles Right answer of this question is students सोच ले दो सी हाओ इस दा सही आंसर देखिये सही आंसर है Generally Accepted Accounting Principles Gap Gap बड़ा Important Concept है Gap दे अंतरगत में होंदा की Students सन्नुए दी थोड़ा जा Brief में तो अनुए थे Discuss जरूर करना चाहांगा Assault students Gap है Are the basic rules that define the parameters and different type of principles within which accounting operates यह प्रिंसिपल ने Generally Acceptable ने जिसने Accordingly Books of Accounts दे विच Accounting दे प्रसेस नो पूरा करन दे लिए जो Rules ने उना नो Follow किता जानता है Clear? Our students आगे वादी है Next question of this MCQ test is Which Indian Institute Issues Accounting Standards in India? केड़ा पार्ती Institute पार्त विच लेखा मापदन जारी करता है चार उप्शन है Students साड़े कोल सब तो पहला उप्शन A उप्शन है ICSI B उप्शन है ICAI C उप्शन है IASB D उप्शन ICWA So चेदर राइट आंसर की हो सकता है Indian Accounting Standard नूँ केड़ा Institute तै करता है Right answer of this question is ICAI Indian Institute of Chartered Accountants of India बार-बारा सी कहने हुने है अनूं Commerce दे फिलते वीच वी जो टॉप मोस्ट प्रफेशन है अनूं CAs दे नाम नल जानने है Chartered Accountants जिनने भी Chartered Accountants दे हो Accounting Standard Board है जिननूं ICAI कहने है यहां सी Accounting Standard Board ICAI दे वीच ए टाइम टू टाइम इंडिया दे वीच Accounting Standard ने जड़े हो जारी करता है Clear? ते बाक्की भी ऑप्शन तो और जानकर लीए मैं तो जान्जे करना जानने है Journal Lawless से के फुल जड़ी इनना दी फुल फुल फॉर्म कीने जिमें सब तो पहला है A option दे वीच ICSI Indian Institute of Company Securities Sorry, the Institute of Company Securities of India B option है ICAI, ASC 10 से चुक्के हैं तो नो The Institute of Chartered Accountants of India C option दे वीच एक वर्ड IC IASB The International Accounting Standard Board D option दे आसी ICWA The Institute of Cost and Works Accountants एक फुल फॉर्म काफी important हो सकते हैं किसे भी MCQs देना डेलेटेट आँ स्टुन्स अगे वदी Next question is Full form of GST पड़ा असान question है Maximum बच्चान वांता होएगा GST दी फुल फॉर्म की है A option is Goods and Sale Tax B option is Goods and Services Terms C option is Goods and Services Terms D option is Goods and Services Tax मेरे काल सारे दा आसर भी ठीक होएगा आओ आसरे करिए Right option is Goods and Services Tax GST Clear students Next question is Which is not the type of GST So, आनों बदाए GST दी याँ Types ने असी दसने किना चो केड़ी GST दी टाइप नहीं है Different type दे विचो A option is CGST B option is TGST C option is SGST D option is IGST So, इसले है तो उसी मेरे खाल्स जड़ा नहीं है असी वो दसने So, students आओ Right answer रही है Right answer is TGST क्योंकि बाकि जो तिनों option ने CGST, SGST ने IGST ये तिनों लग-लग टाइप ने जिमें CGST है State Goods and Services Tax CGST है Central Goods and Services Tax IGST है Integrated Goods and Services Tax CGST ते SGST हो दो लग देने जो दो किसे state दे within कोई business transaction हो रही है IGST दो लग दे है जो एक state दो दूसरे state दे वीच कोई वस्तों दा लेन देन या business transaction हो रही है Clear, so right option is TGST क्योंकि ये हिज़ा कोई GSTD टाइप नहीं है Next question is, question number 6 Till now, मैं इता अंदास रहे हैं क्योंकि आनवले time दे विच हो सकता है कोई बच्चा इस MCQ नों चेक करे उस time तक कोई slab change न होजे Till now इस करके वरते है Till now, that is November 2021 GST rates applicable आर केड़े-कड़े GST rates समें लागून है A option है 0%, 5%, 12%, 18%, 26% B option दे विच फिर 0, 5 and 12 होता है Last 18, 28% C option दे विच 0%, 5%, 12%, 16%, 26% D option दे विच 0%, 5%, 12%, 16% and 28% असी दसने के GST दे केड़े rates ने केड़ें slabs ने इस समें साथे देश दे विच लागून है सानु सारे नुग पता है कि अलग-लग वस्तुआं दे उपर अलग-लग टाइप दा GST लगाया है तांकि consumer दे उपर उदा proper rational effect पर कोई consumer जो ग्रीव है उस दो जड़ी है ओधी जरूर दिया वस्तुआ ने टेक्स अकाट होंद है जोड़ी है लगजरी सा आइटम ने विलास्ता दी वस्तुआ ने महेंग याने होना ते rate of GST जाद है असी ना चो दसने कि इस ताइम साढ़े देश दे विच एच चारां दे विचो केड़ा GST rate वाला slab लग हो है इस प्राइट आंसर ओफ दिस क्वेशन इस बी 0% जडियां बहुत जरूर दियां वस्तुआ ने जिन्दा रहन ले जिना नो जरूरी है ब्रेंडड नहीं है कि आनो दे 0% फिर निसेस्टी गूर्फ 5% जिस तरह ही वस्तुआ दा rate मेंगा हो रहे है consumer दी capacity नो देख देख दे GST दे rate बदले विने सरकार ने 12% 18% दे जड़ा सब तो ज़्यादा GST मेंगियां वस्तुआ दे विलास्ता दी बारा परसेंट 18% GST दे rate लागूने next question question number 7 GST collected is a dash business दोवाना जो GST collect कीता जानता है समझे लगया वो business दिली की है जिसनों आसी output GST दे नामना जानने है याद रखो इस जिसनों तुसी पहला GST दे वीडियोज ने GST collect कीता जानता है business दे ली income है A option B assets है C liability है D expenses है and the right answer of the question is C liability क्योंकि जो GST collect कर दा है businessman उस दे कोल अपने कोल income जा आसर से रूप नहीं रहनदा होने government नो देना हुंद है that is liability for the business man next question student question number 8 how many accounting standards are there in India 2021 इस साल मैं जानवुज के दीता है with intention क्योंकि accounting standard time to time जो सड़ा accounting standard board manage कर दा है वो बार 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 बदल दे रहने 2021 विच किन्न accounting standard इस समय इंडियाच लागू ने A option is 17 B option 24 C option 28 D option is 41 Indian accounting standards के इंडियोज इंस्टूरेंट सोचो जरा आफट आफट मेरे खालतों सी सोच चुके होंगे right answer of this question is 41 clear 2021 तक इस समय देश दे विच इक्ताली accounting standards ने कुछ दे वारे brief on 1st April 2015 there are 32 accounting standards 32 वी तियाँ रख्यो till 29th February 2016 there were 29 as the mandatory accounting standard and 3 accounting standard data 30 31 and 32 सी ओं mandatory नहीं सी ओं optional सी समय लगया एक कुछ brief information accounting standard दे वारे जो इस chapter ना related है next question accounting concepts are based on जो लेखा संकल्प ने जिनन वसी लेखांकन दे सिदांत कहने है based upon dash देदारितने किस देदारित होंदेने A option fact and figure दे उपर B option accounting record दे उपर C option is certain principles and conventions principles सिदांत होंदेने conventions parampraha D option is government guidelines सिरकार दे जो दिशानर देश ने ये option जो fact and figure है मनला जो data जो सुचना उपलवद है ओ दे यदा आरते अकाउंटिंग record दे यदा आरते कुछ नीमा दे यदा आरते जा government guidelines दे यदा आरते accounting concept किस दे बेश्ट होंदेने students right option of this question is a certain principles and convention जिनेवी accounting concepts ने जिनन दे सी गल करांगे ओ बहुस औरे principle जा conventions देदा आतने principle सिदा आतने convention कुछ प्रंपराने जिनानों सिदा आन्थान दे रूपदे विच अपना ले आ जान्द है क्लियर समें दे वीतन देना आलो इतना दे प्रिंसिपल ही महसूस हों लागजन देने students जिमें बहुस औरे accounting concepts ने business entity concept money measurement concept monetary concept going concern concept ये बहुस औरे concepts ने prudence and conservatism केंदेने materiality concept बहुस औरे concepts ने students ये तुसी स्टेप्टर दे विच डिटेल च पड़ दे होगे आपने से नेक्स question question number 10 for every debit there will be an equal credit according to which concept ये असल स्टुएंट में गाल दसाए को नो जो theory base of accounting है ये दे विच आसी कुछ accounting standards दी गाल करदे accounting concepts दी गाल करदे accounting सिदा आन्ता दी जा प्रिंसिपल दी प्रिंसिपल दे आरते ही बिजनस दे वीच सारे accounting record maintain हों देने जर्ल एंटरीज पास हों दी आने किसे नूँ डैविट करना है जा नहीं करना किस concept दे आ रहीता है a dual aspect concept b money measurement concept c business entity concept d matching concept so students right option this question dual aspect concept dual aspect concept दे उपर अधा रहीता है dual aspect concept दा मनल जिन्हों असी दोरा परिवाव कहने है कि business दे वीच हरे एक business transaction दा double effect पेंदा है जिसनों सी double entry system दे जो rules ने ओदे विच भी study कीता व्या हूं दे ता दोरा पाख जा दोरे पांदे सिदा आंत करके ही है हर बार business दे वीच जदों की लेंदे हूं दे हूं दे जिननना amount debit हूं दे होनना ही credit question is question number 11 as per income tax act accounting period in India is जुटार पीसर साथे दे ही जुटाल पाख दा साल के दा आंति है रहां दा डी वाली तो दे वाली तो लेगे अगले साल दी दी वाली तक प्रम विसाखी तो विसाखी इस साल दी विसाखी तो अगले साल दी विसाखी आं तक फ्रों 1st April to 31st March of next year from 1st Gen to 31st December साथे देश देश देवी जो अकाउंटिंग यर जा विट्टी साल जी नो फाइंशल यर कहने ने फस्ट एपरोल तले के अगले साल दे कती मार्च तक होंदे नेक्स्ट क्वेशन नमरी लावकर्ण 12 इंकम इस मैज़ड ओन दा बेसी जो आम्दन दी गनना जो किती जान दी है आम्दन दा जो माप किता जन्द है वो किस कंसेप्ट दा बेस है जिस देदा आरते बिजनस इंकम ना डर लेटेड कंसेट सांदे ने A. मैचिंग कंसेप्ट B. कंसिस्टेंसी कंसेप्ट C. कोस्ट कंसेप्ट D. ननो दा वब सोचो एदा राइट आंसर, राइट आंसर व इसक्षिशन इस मैचिंग कॉंसेप्ट, जो इंकम दी गनना है, ए मैचिंग कॉंसेप्ट दे अधारते हुन दी है, तो अनोर एक बड़ी इंपोर्टन मैं गाल नीचे शेयर किते हैं ते अनल देखो, एन इंपोर्टन कॉंसेप् एक्रोल अकाउंटिंग इस दा मैचिंग प्रिंसिपर, states that the related revenue and expenses must be matched in the same period, means of accounting period to determine profit and loss, यह मैच अप किते जान देने, revenue and expenses जिजन दे बेश दे हुते, उस पिरिड दे दोरान, business दा प्रॉफिट जा, loss, कैल्कुलेड किता जान दे, so income जो मैजर किते जान दे हौँ दाब बेस की हुंदा है, matching concept, clear, so next question, दसन तो पहला मैं गल दासा, matching दा मैं लो तुलनादी तार ने, जिए तुलनाद मगद दिन किता हैं जान दा है, खर्चियां ते, income दा, clear, next question, question number 13, which is the basis of accounting system, accounting system दा base की ने, साड़े को चार option ने, A, actual base, B, cash base, C, hybrid base, D, all of the above, दोस्तों दी इना, जो केड़ा साड़ा accounting system दा base है, right, answer of this question is, all of the above, इस सारे दे सारे accounting system दे base ने, जिनानों आसी, A, actual base, cash base, या, hybrid base दे, नाम दे नाल, जानने हैं, student, समन्द लगी मेरी गाल? हाँ, students, थोड़ा brief तोनों मैं दास दा, इस दे वारे, तुसी chapter दे विच भी बढ़ा होएगा, क्योंकि ये tough issues ने, थोड़े technical ने, जो, A, actual base system है, accounting दा, इस दे, accordingly, जो, income दे expenditure ने, business, दे विच, जो, books of accounts त्यार किते हैं, जेने, record किते हैं, जेने, on the basis of their occurrence, and not on the basis of actual receipts or payment, जेनों, आकर होगे, जेनों, जदो कटीद होगे जदो डियू होगे मिलन वाले बनके ओदो असी उन्हानों रिकॉर्ड कर दें सिर्फ जदो एक्शुल मिलगे ओदा ओदार नहीं मनने जांदा इस सिस्ट्रम देकॉर्ड कैश बेस सिस्ट्रम की आगाउंटिंग दा उस देवीच है कि कैश बेस ओफ पेमेंट करती कैश मिल गया जाए कैश दी पेमेंट करती उस टाइम आसी बुक्स ओफ अकांट दे वीच उस बेस दे उते अकांटिंग बुक्स त्यार गीतियां जानी हैं हाइविड बेस एड़ा मिक्स अप है दोना सिस्टम दा एक कुछ हिस्सा शामिल कीता गया दे ब्रीफ सी बाकी चैप्टर दे विच तो सी डिटेल चे देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेशन इस अकॉर्डिंग टू अकांटिंग साइकल विच इस प्रिपेर आफ्टर लैजर कांट लैजर कांट की बनाया जाना है बड़ा असान क्वेश्चन है बच्चा नू पता होएग जर्ण व्थाएग्या अजय अनू ऑन्क्राप्रोय जर अनू प्रापर अन्यूग मैंस्ट आर मारटेशन जुबस में लelines असमूंटक्क divth मैं चाकांटिंग सईकल इस्ता मैं स्थ्ट प्रूड़ेंट्स इस सवाएग के लेजर तो आफ टेयार हंदेले ट्रावल बैंस ती हर साल अकाउंटिंग दा सेम मैथोड यूज किता जांद है एक एड़ा कॉंसेप्ट एड़ा हनु सिखांद है कि सेम मैथोड को बारो आर मैथोड चेंज ना करो ए प्रुडेंस बी फॉल डिस्क्लॉजर सी कंसिस्टेंसी डी मेटेरिलर्टी यह स्टुडेंट्स यह करें ना कुश्चन्स देजें तुसी इनानू पंजाबी दे विच भी बच्चे सुनना चान तो अनू इगल्द पता होनी चेंदी है जो प्रुडेंस है जिसनू स्यानफ जारूडी वात था सिनात कहनते ने दूसरा वर्ड यूज कीता विया है थे फुल डिसकलोजर पूरन परगिडी करन करना साब कुछ सपस्ट करना अग एक वर्ड है कंसिस्टेंसी जड़ा कंसेप्ट है कंसिस्टेंसी इक समान ता इक सार्था एक लास्ट है साड़े को औप्शन जिन्नू मिटिरिल्टी सब्सक्राइब कंसेप्ट है जिस दे अकॉर्डिंग ली हर साल सेम मैथफर नूँ यूज कीता है अंदै अकॉंटिंग प्रसेस देली स्टेंस राइट आंसरों कोईशन इस कंसिस्टेंसी तांकि एक सार्थारे सारे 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 बुक्स ओफ अकाउंट नू मेंटें करन लेज नेगे वीच नेक्स कॉसेंस स्टूरेंट इनक्स कीमनें चाहिए स्टूरेंट इस देवारे जाल करते हैं यह जड़ा going concern concept है नूँ वपार दी निरंतर ताविकार ना कहते ने यह जड़ा मतलब की है मेरे ख़ल बड़ा आसान question है ज़्यादा सुचन दी जरूरत नहीं पहनी दानू right answer of this question is indefinite life going concern concept दे उन सारे मनायां दे कि business the life जिमे option C student A limited life B an indefinite life C very long life none of the work जड़ा right option है कि यह indefinite life business the life अनिश्चित मननी जान दिया कि बहुत लंबे समें तक business रहन वाला है पर कदों तक रहन वाला है यह अनिश्चित रहन दे नजदीक पविख़दे वी चीह होजा लागदा है कि business हमेशा चलन वाला है इस करके गोइंग कंसर्न कंसेट दा हिससे है इस जा गोइंग कंसर्न कंसेट और अजंप्शन आजंप्शन इस अन अकाउंट रचाइव एन कंपनी और बिजनस विच लिच ने बांदा जल्दी फ्यूचर दे विच दार नहीं हुंदा इस करके मनना दा कि बिजनस इंड़ा लाइफ देवी चलदा रहेगा एक गोईंग कंसर्ण कंसेप्ट है जिन्हों निरंतर रादा सिराथ कहें देने नेक्स्ट कोईशन इस नॉन फानेशल क्वांटिटेटिटिव इंफरमेशन इस नोट रिकॉंड इन दा अकाउंट्स दूटू डिटी गैर वित्ती मात्रात्मक सूचना है ओ अकाउंट्स दे विच रिकॉंड नहीं कित्ती जांदी मात्रामा क्वंटर्ल के लो नहीं कित्ती जांदे किस कंसेप्ट दे कारण A. Accural Concept B. Dual Concept C. Money Measurement Concept D. Entity Concept So, चोते आनल स्टुएंट्स The answer of this question is Money Measurement Concept क्योंकि असी यह थे monetary terms note कर दे The Money Measurement Concept states that a business should only record an accounting transaction if it can be expressed in terms of money सिर्फ ओनना transaction लो accounting transaction दे रूपचे record किता जावे जिनना वोसी money दे वीचे माप सकने है पैसे चे माप सकने है So, right answer is Money Measurement Concept इस करके यह थी quantitative information है यह थी गैर वित्ती सूचना है उसनों Books of Account दे विचे record नहीं किता जाना Next question is Match the following concepts आओ इननों मैच करिए Concepts से वारे होर जानकारी होएगी Business Entity Concept B option है साढ़े कोल B जड़ा मैच करना है Money Measurement Concept Going Concern Concept Accounting Period Concept दूसरे पासे साढ़े कोल Students Match करने लिए जो दूसरी कॉल मैच करने लिए Transaction must be for specific period लेंदेन ने एक निश्चित समय दे होने चेंदने Owner and Business are different persons इस दोनों लग-लग व्यक्ती ने Business आ मालक ते वपार Monetary Transactions Modric लेंदेन Business for indefinite period इस चोंसी दसने किड़ा concept की दे ना related है इस चारां दे वी चो किड़ा concept है इना चो किस डिड़ा कटना करम है उसी ना सुवंदत है मेरे काल तो उसी सोच चुके होंगे Students आओ answer जाने ला Right answer is जो Business Entity Concept है अलग पहचान Business दी अपनी इक अलग पहचान है This means ए हो गया Entity हुन दिया पहचान Owner ते Business Different Persons के ए बिजनस Entity Concept सानू समझान दे B.C. Money Measurement Concept इदा Right answer है Third Monetary Transactions इदा मतलब की है के Business दे वीच सिर्फ उनना Transaction नो record किता जन्दे अकाउंट्स दे विच जिड़ना डिवेलिएशना सी मनीज कर सकते इन्हों सी Money Measurement Concept दे विचे सानू सिखनू मिल दे C.I. Going Concern Concept इदा Right answer है Number 4 Business for Indefinite Period Going Concern Concept दा मतलब Business लगादारता बनी रहनी है इदा मतलब Business एक अनिश्चित समय तक इन्हों दे विच ताहीं ताभ Financial Year बनाया गया कि इक माँ अपरायल तो लेके Next Year रही कती माज था So students A.C. Matching Next Question is Accounting Standards are mandatory for जो Accounting Standards ने किस दे ली जुरूरी ने A. Soul Trader दे ली कि इदा मतलब किया है कि Accounting Standards जे मतावक Books of Accounts त्यार किते जान Accounts रिकार्ड जड़ा बनाने किस दे ली जुरूरी है किस ट्राइब दे बिजनस दे ली B. Option है Companies दे ली C. Societies दे ली जोनूं कॉर्परेटिव सुसाइटीज कहन देने Partnership Firm Students right option of this question C. Companies Companies दे ली Accounting Standards नो बनाना अपनाना जुरूरी है अपने बुक्स ओफ अकाउंट दे ली Next question is Which system of accounting is known as mixed system of accounting A. शायद मैं दास चुके है इना जो किस system नो mixed system दे नाम नाल जान देने A. एक्रोल सिस्टम जिन्नों प्राप्ती पर नाली कहन देने B. Hybrid system C. है साथे कोड़ कैश सिस्टम नगत सिस्टम None of the these इना जो किड़ा है None of these इना जो कोई भी नहीं Right answer सोचो student Right answer of the question is hybrid system तो अनु सारा नूपत है जो actually जड़ा एक्रोल सिस्टम है एदे बारे में तो नुदस ऐसी एक्रोल सिस्टम बेस होंदा है Income to expenditure उस बेस ते रिकॉर्ड कीते जान देने जिस बेस ते उना दी अक्रेंस होंदी है चाहे ओहो cash receive होंड या ना होंदा जोदो की cash system दे वीचे सिरफ cash जोदो actual आंदे जा जान दा है उस accordingly books of account त्यार होंदी हाने hybrid system में दा mix up होंदा है अद्दा ओधा हिससा शामल कीता है अद्दा उस्दा इस तो पहला भी question में दास चुके है students ओधा नुदस से अभी जी में कि सिस्टम दे वीचे accounting revenue ते assets record किते जान देने cash बेस ते जदों की expenses दे liability record होंदेने एक्वरल बेस तो next question students next question is who is considered as father of accounting बड़ा असान है किस नोसी father of accounting मांने है ए टेलर बी आडम स्मित सी फ्योल सी लुका पेस ओले हो लुका पेसे ओली लुका पेस ओली जान दे होंगे next question is when GST implemented ने इंडिया पारदे विचे जीस्ट कदो लागो है और 1st July 2017 on 1st July 2016 on 1st August 2016 on 1st August 2017 कुझन दो लागो है students जान दे होगे तुसी GST कुझन दो लागो है Goods and Services Tax पास होया पहला उसनों पार्लेमेंट दे बीच पास किता गया दोन्हों सद्राइब पास करके राश्च्ट पती दी महर लगी फिर जाके GST लागो है उन GST ना रेलेटेड वीडियो अलरड़ी मेरे इस चैनल तेनों लिंक में नीचे दे दूँगा तुसी उत्व देख सकते हो डिटेल्ड दे वीचने हो तान स्टुडेंट्स 31st मार्च 2015 फिर्स्ट ऑप्शन है B 31st में 2015 C ऑप्शन है 29th मार्च 2017 टी ऑप्शन है 29th जुलाई 2017 तान राइट ऑप्शन है 29th मार्च 2017 ऑन अत्ती मार्च 2017 पार्लिमेंट पास हो है जदों की एक को जुलाई 2017 तो जाके लागो है देश दे बिच स्टुडेंट कोईशन है 23rd कोईशन है जल्दी जल्दी करिए टाइम दोड़ा जा रहा है दा कॉंसेप्ट ऑफ कंसर्वेटिविजम विल है दा इफेक्ट ऑफ जो कंसर्वेटिजम दा कॉंसेप्ट है उस दा की असर पहने है जिन्हों रूड़ी वात्ता दी तार ना कहने इन्हों था की प्रव्डार है एए अंडरस्तETमेन अश्थ,ंडरस्तेप्मेट फियृटिजम जू ना की तौछ री मचर्फ सपूपैयों डह कॉंख रूद्ध टैक्सौं जूड पोड़ी टोन्यों विल्दी कोंसेप्ट संद dough्वेट ऊन्व मेर्ट और जे देन्हीं हम सा the conservatism or the convention of conservatism will have the effect of understatement of effect as Canadian regarding Understatement the current that according to conservativism principle all the anticipated losses and expenses should be taken into account in advance जिनने भी सानु एक एस्टीमेटर लॉस जाक्सपेंसिस हुंदेने उन्हानु अडवांस दे विच अकाउंट्स ले ले जान्द है बट आल दा एंटिस्पेटड इंकम्स एंड शुड नोट वी रिकॉड़ेड इन अडवांस जोनों की जड़िया अक्सपेटड इंकम्स ने फ्यूचर दे विच अटिस्पेटड मिलन वाली आने उन्हानु रिकॉड नहीं किता है अन्दा एक कंजर्वेटिजम प्रिंसिपल कह रहे है यह त्यान रख्यों जिननू असी प्रुडेंस कॉंसेप्ट भी कहने है इदा मतलब की हो गया means takes into account all future losses but leaves all future profits पाव सारे future दे लॉसी जाग सब्सक्राइब पर future profits नूँ शामिल नहीं कर दे इस concept दे कार्णिंग ली यह तार ना है नेक्स टुडेंट्स अगर ने आप अगला क्वेशन अकॉर्डिंग टू विच अफॉलिंग कंसेप्ट इवन प्रॉप्राइटर बिजनस इस ट्रेटिटर आज क्र दी है entity concept मेरे खाले question सारे नूँ आंदा है right answer is entity concept पहचान दा जड़ा concept है इदा मतलों साफ है के businessman ते business दो अलग लग persons बनने जान देने जेकर businessman business capital दे रूप ऐसा लेके आंदा है ता उसनों as a creditor जदो बिजनस बंद होंदा एक तरह उसनों पैस भी करना पहनता है business ने वो प इंकल्प जा इनू अदार केंदेने एक की इदा अर्थ की है the receipts of the order the delivery of the goods the receipts of cash from the customer none of these सोच ज़रा order the receipt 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 मनला प्राप्ती है deliver of goods माल दी स्पूर्दगी कार देनी delivery कार देनी गहाँ तो नगदी दे receipts of cash from the customer गहाँ तो नगद प्राप्त कर लेना none of these एना चो प्राप्त कर लेना नहीं है क्या नहीं सोचो थोड़ा पहला मैं एक information दानू जरूर देना चाहांगा student इस पारे realization concept ए मान के चालदा है revenue is recognized only when there is a sale or transfer of goods जो असल चाह सेल हो जन दिया जा वस्तुवादी मालकियत शिफ्ट हो जन दिया एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति देविच व्यक्तितों दूसरे व्यक्ति देवल ता उस त्राइम जो पैसे प्राप्त हों देने उसनों ही revenue कर देने sale is complete only when the title of the goods is passed on to the buyer त्यान रख्यो टाइटल होंदा है मालकियत जो वस्तुवादी मालकियत ख्रीद्दार कोल शेफ्ट हो जन दिया उस समय असी उन्हों sale मानने असल चाहिए एक कौंदास दे realization concept होन मेरे खाल तो सी right option चुन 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 मान रहें देलिवरी ऑफ गुड्स नो जो दो ढोगियत चेंज जो जन धिया बस तुमादी तो स्टुडेन से साड़े आज दे झाल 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 झाल